Welcome to the second lecture of INDIAN SOCIETY AND SOCIAL ISSUES, uh, to my YouTube channel Aditya Kamlesh Awasthi. और आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप लोगों को देना चाहता हूँ। सबसे पहली इन्फॉर्मेशन ये है कि आ, इस लेक्चर में हम क्वेश्चंस भी डिस्कस करने वाले हैं। दूसरी इन्फॉर्मेशन ये है कि इस जो लेक्चर का पीडीएफ है वो आपको हिंदी में भी अवेलेबल होगा। और तीसरा ये मैं बताना चाह रहा था कि अगले बार से जो लेक्चर है वो रेगुलर बेसिस पे आएंगे। जस्ट बिकॉज मैं अपने एग्ज़ाम शेड्यूल के कारण बिजी हूँ तो मैं उतना रेगुलर अभी नहीं डाल पा रहा हूँ, लेकिन अब से जो लेक्चर्स हैं वो रेगुलर शेड्यूल पे आएंगे। तो स्टार्ट करने से पहले मैं चाहूँगा हम एक मिनट का यहाँ पे टाइम दे रहे हैं, आप ये क्वेश्चंस का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इन सभी क्वेश्चंस का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। जैसे ही आप इन क्वेश्चंस का स्क्रीनशॉट लेंगे, हम जो पढ़ाई करेंगे वो इस गोल ओरिएंटेड रहेगी कि हमको ये क्वेश्चंस आखिरी में बनने चाहिए। अगर ये क्वेश्चंस हमसे नहीं बन रहे हैं तो उस पढ़ाई का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। पूरे क्वेश्चंस का एक स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए, आई होप ले लिया होगा। चलिए अब हम चलते हैं डाइवर्सिटी इन इंडिया। तो डाइवर्सिटी देखिए, किताबी भाषा तो हम पढ़ते रहेंगे। सबसे पहले हम समझते हैं डाइवर्सिटी का मतलब क्या होता है, ठीक है। तो डाइवर्सिटी का मतलब होता है किसी भी चीज़ में भिन्नता, विविधता। बहुत ही सिंपल चीज़ है। जैसे एक टैबलेट पेन है, पेंसिल है और एक नॉर्मल पेन है। तीनों पेन है लेकिन तीनों अलग-अलग है। तीनों लिखने का काम करते हैं लेकिन तीनों अलग-अलग तरीके से लिखते हैं। तो ये है विविधता, डिफरेंसेस। जब अंतर किसी चीज़ में आते हैं उसको कह-, कहा जाता है कि विविध है। बहुत ही सिंपल भाषा में हमको समझना है। Diversity of India means differing from each other, made up of distinct characteristics, qualities and elements. Simple definition है कि अलग-अलग विशेषताओं, गुणों व पदार्थों से बनी हुई चीज़ विविध कहलाती है जिनमें अंतर होता है। ये आपको हिंदी में पूरा मटेरियल मिल जाएगा, उसकी आप बिल्कुल चिंता ना करें। अभी सिर्फ समझने पे ध्यान दीजिए। भारत में क्या विविध है? भारत में जब बात होती है कि भारत में क्या विविध है, तो भारत में विविधता है भाई कि वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा मेल्टिंग पॉट कल्चर है, ठीक है। अब यहाँ पे कई बार लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि मेल्टिंग पॉट क्या है और मोजाइक कल्चर क्या है। दोनों में एक छोटा सा, हाँ, तो लोग यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं कि मेल्टिंग पॉइंट क्या है, अ, मेल्टिंग पॉट क्या है और साथ ही साथ आपका मोजाइक कल्चर क्या है। तो मैं इसको छोटा सा यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ। दुनिया में अलग-अलग प्रकार के कल्चर्स होते हैं, बिल्कुल आराम से समझना है इस चीज़ को, थोड़ा सा हल्का सा टेक्निकल जाएगा, घबराना नहीं है, बहुत ईजी है, ठीक है। एक कल्चर होता है मेल्टिंग पॉट कल्चर। अब मेल्टिंग पॉट में हमको ये समझना है कि ये किस तरीके से पॉट है, गंजी है, और जिसमें अलग-अलग कल्चर आके मिल रहे हैं। इसको आप समझ सकते हैं कैंडल से।
मोमबत्ती, अलग अलग रंग की मोमबत्तियां हैं, वो जब एक गंजी में आके पिघलती हैं सारी तो सब एक हो जाती हैं और एक मिक्सचर बन के तैयार हो जाता है। That is called melting pot culture. ये कल्चर भारत के लिए तब इस्तेमाल होता है जब हम भारत की रेस की बात करते हैं। रेस का मतलब होता है कि प्रजातियों की बात करते हैं। कौन सी प्रजाति मंगोलॉइड है, मंगोलॉइड मतलब जो थोड़ी से चीनी जैसे लोग दिखते हैं, नागालैंड के लोग हो गए, असम के लोग हो गए। कुछ प्रजातियां नीग्रोइड्स हैं, नीग्रोइड मतलब अंडमान निकोबार के लोग जो थोड़े क्रिस गेल जैसे दिखते हैं, डार्क कलर के होते हैं। कुछ ऑस्ट्रेलॉइड्स हैं, कुछ नॉर्डिक हैं, जैसे अपन अपन नॉर्डिक प्रजाति में आते हैं। तो ये जो सब लोग मिलके, अब क्या है, कोई भी प्योर रेस नहीं बची है, सब मिक्स हो गए, तो उसको कहते हैं हम मेल्टिंग पॉट। लेकिन एक और कल्चर होता है मोजाइक कल्चर। आप लोगों ने एक पेंटिंग देखी होगी, ये एक मान लीजिए पेंटिंग है और इसमें आप लोग कागज़ के टुकड़े काट काट के चिपकाते हैं, सब लोग कागज़ के टुकड़े काट काट के चिपकाते हैं। इस पेंटिंग को बोला जाता है कोलाज पेंटिंग। ये सभी लोगों ने स्कूल में करी होगी, न्यूज़पेपर कटिंग और ओरिगेमी पेपर से। अब इसमें खास बात क्या है कि हर एक कागज़ का टुकड़ा अपनी अलग पहचान लिए हुए है, हर एक कागज़ का टुकड़ा अपनी अलग पहचान लिए हुए है, लेकिन साथ ही साथ वह पूरी की पूरी पेंटिंग को एक यूनिटी या एक अलग पहचान दे रहा है। बात समझ में आ रही है? अगर बात समझ में आ रही है तो ज़रूर लाइक कीजिए। वीडियो को लाइक करना बहुत ज़रूरी है। आप वीडियो जितना ज़्यादा लाइक करेंगे उतना ज़्यादा ये लोगों तक पहुंचेगा, ठीक है। तो भले ही बाकी शेयर वगैरह ना करें, लेकिन लाइक ज़रूर करें आप वीडियो को। तो जब बहुत सारे एलिमेंट्स मिलके एक एकता का संग्रह करते हैं उसको कहा जाता है मोज़ाइक कल्चर। तो भारत का जो कल्चर है वो असल में कैसा कल्चर है? भारत का कल्चर है हमारा मोज़ाइक कल्चर। भारत का कल्चर हमारा मोज़ाइक कल्चर है। ये हम जब कल्चर पढ़ेंगे अलग से तो उसमें आएंगे, ठीक है। तो diverse means differing from each other, made up of distinct characteristics, qualities और elements. India is melting point of religion, races, language, art and cultures. मतलब यहाँ हमारे यहाँ पे अलग-अलग जो कल्चर है, संस्कृतियाँ हैं, वो आके मिल गई हैं। बाकी इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ एक फेस याद रखना है, unity in diversity is beauty of India. ये हमने बचपन से सीखा है कि अनेकता में एकता ही हमारी सुंदरता है। तो बहुत कुछ नया नहीं है यहाँ पे। Various forms of diversity, diversity के कितने प्रकार होते हैं। जब हम बात करते हैं वेरियस फॉर्म्स ऑफ डाइवर्सिटी की, तो सबसे पहले बात आती है, जब भी आपसे पूछा जाए कैसे हम डाइवर्सिटी बताएंगे, सबसे सिंपल तरीका होता है आप अपना सिलेबस उठाइए और सिलेबस को बांटना शुरू कर दीजिए। सबसे पहले हम आ जाते हैं ज्योग्राफिकल डाइवर्सिटी, जीएस पेपर वन से शुरू करते हैं। ज्योग्राफिकल डाइवर्सिटी, एक जगह पहाड़ है, किसी जगह पठार है, कहीं प्लेट्यू है, कहीं प्लेन्स हैं, कहीं वेस्टर्न घाट्स है, कहीं हिमालय है, कहीं नदियां हैं, कहीं ग्लेशियर वाली नदियां हैं, कहीं रिफ्ट वैली वाली नदियां हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं।
कहीं पे डेसिडियस फॉरेस्ट है, कहीं पे एवरग्रीन फॉरेस्ट है, कहीं सदाबहार वन है, कहीं पर्णपाती वन है। ये सारी विभिन्नताएँ भारत में मिलती हैं। तो हम कह सकते हैं कि हमारे यहाँ ज्योग्राफिकल डाइवर्सिटी है। जिन बच्चों ने मुझसे ऑफलाइन क्लासेस में एग्री, ये ज्योग्राफी पढ़ी हुई है, उनके लिए ज्योग्राफिकल डाइवर्सिटी को समझना मुश्किल नहीं होगा। दूसरा आ जाते हैं रिलीजियस डाइवर्सिटी, अपने आप में एक्सप्लेन्ड है। भारत में हर एक धर्म जो दुनिया में है वो लगभग पाया जाता है। मैंने एक लाइन भी लिखी थी कि हिंद की माता हूँ मैं, मैं बुद्ध की भी जननी हूँ, इस्लाम की मैं वालिदा, मैं फारसी की अग्नि हूँ, मैं जैन का सम्मान हूँ, मैं सिख का अभिमान हूँ, मैं सभ्यताओं का जनक, मैं वीर हिंदुस्तान हूँ। ये इसी रिलीजियस डाइवर्सिटी के लिए लिखी थी कि हमारे यहाँ हर एक डाइवर्सिटी, हर एक विविधता पाई जाती है, इसीलिए भारत में हर एक चीज़ है। हमें ज़रूरत क्या है, आंकड़े याद कर लेने हैं हमको कि 80% हिंदू लोग हैं, 14.9% मुस्लिम लोग हैं, बाकी 2% क्रिश्चियन लोग हैं, बाकी ज़रूरी भी नहीं है। आंकड़े थोड़ा सा क्या है, एग्जाम्पल आप जब तक नहीं डालेंगे सोसाइटी के पेपर में तो नंबर मिलने के चांसेस थोड़े से कम हो जाते हैं। लैंग्वेज, यहाँ पे एक भाई साहब आएंगे, इनका नाम है ए आर देसाई साहब। अभी जो लैंग्वेज वाला पार्ट है ए आर देसाई साहब, तो उन्होंने भारत की भाषाओं के लिए कहा है कि India is a spectacle of museum of tongues, India presents a spectacle of museum of tongues. Bharat विश्व की भाषाओं का एक संग्रहालय है, क्योंकि भारत में 122 भाषाएं तो हमने 2011 का जो जनगणना हुई थी उसमें 122 भाषाओं को पहचाना है। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा एक फैक्ट ले लेते हैं। 22 भाषाएं हमारे आठवीं अनुसूची एट्थ शेड्यूल में है, लगभग 6 भाषाएं हमारी क्लासिकल लैंग्वेज हैं। तो ये चीज़ें हमको पता होनी चाहिए। लैंग्वेज भी हम अलग से देखेंगे, अभी हमको नहीं देखना है ये चीज़। तो 22 भाषाएं जो हैं वो हमारी एट्थ शेड्यूल में है। हिंदी, इंग्लिश और कोई भी एक रीजनल भाषा हमारी ऑफिशियल लैंग्वेज हो सकती है। Hindi, English mainly official language है। तो हम यहाँ पे जो ए आर देसाई साहब हैं वो क्या कहते हैं कि India represents a spectacle museum of languages. तो हमारे यहाँ जो टंग्स हैं, भाषाएं हैं, और इन 122 भाषाओं के अलावा हमारे यहाँ जो एसेंट होता है, बोली होती है, उस बोली में भी बहुत अंतर है। उदाहरण के लिए बहुत ही सिंपल उदाहरण ले लेते हैं। यदि आप जबलपुर में हैं तो जबलपुर में आपकी भाषा होगी क्या कर रहा है। अगर आप ग्वालियर चले जाएंगे तो आपकी भाषा होगी क्या कर रिया है, और अगर आप बिहार चले जाएंगे तो ये भाषा हो जाएगी ऐसा करेंगे। तो ये जो चेंज है, सटल चेंज है हमारी भाषा में, दैट इज कॉल्ड एक्सेंट, और ये भी जगह जगह बदलता रहता है। तो ना केवल भाषाएं अपनी उसमें अलग हैं, लिखाई लिपि में अलग है, परंतु अपनी बोलचाल में भी अलग है। कल्चरल डाइवर्सिटी, दुनिया का हर एक कल्चर भारत में मिलता है। हम एक मल्टी कल्चरल सोसाइटी हैं।
बहुसांस्कृतिक देश हैं हम, समाज हैं। कैसे हम एक बहुसांस्कृतिक समाज हैं? हमारे यहाँ हर एक प्रकार का समाज मिलता है। हमारे यहाँ पितरात्मक समाज भी मिलता है, हमारे यहाँ आदिवासी समाज भी मिलता है, हमारे यहाँ वनवासी समाज भी मिलता है, शैविज़्म भी मिलता है, भक्ति समाज भी मिलता है, कबीरपंथी भी मिलता है। ये सारे उदाहरण हैं जो आपको अपनी कॉपी में नोट डाउन करने हैं। दुनिया का हर एक समाज हमारे यहाँ मिलता है। हिंदू कल्चर मिलता है, मुस्लिम कल्चर मिलता है, इस्लामिक कल्चर के साथ साथ क्रिश्चियन कल्चर मिलता है, यहाँ तक कि जुदाइज्म भी मिलता है, जूइज्म भी मिलता है, सिख कल्चर मिलता है, कश्मीरी कल्चर मिलता है। कितने कल्चर हमारे यहाँ मिलते हैं। और कल्चर का मतलब क्या होता है? कल्चर का मतलब होता है खाना, पहनावा, डांस, आपका बोलचाल, ग्रीटिंग करने का तरीका, आप किसी से कैसे मिलते हैं, शादी विवाह का तरीका, ये सारी चीज़ें कल्चर का हिस्सा हैं और हमारे यहाँ अलग अलग कल्चर पाए जाते हैं। इसके बाद आते हैं कास्ट डाइवर्सिटी। क्या भारत में केवल एक ही जाति है? कास्ट आज का मेन टॉपिक है, वहाँ से चार क्वेश्चन आएंगे। यहाँ पे हम अभी इतना नहीं पढ़ेंगे, सिर्फ मैं इतना बता रहा हूँ कि भारत में अलग अलग जातियाँ हैं। चार जातियाँ तो हमको पता हैं, वो वर्ण है चार, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, ये चार वर्ण हैं। जाति लगभग लगभग 2000 से ऊपर जातियां हैं और 2000 से ऊपर जातियां इंसानों ने ही बनाई हैं, बांटते चले गए हैं, बांटते चले गए हैं मतलब स्तरीकरण कर रहे हैं। तो it is a form of stratification, ये पॉइंट है भाई साहब। It is a form of stratification, जहाँ पे चीज़ों को बांटा गया है, it is a form of stratification, स्तरीकरण का एक स्तर है। रेशियल डाइवर्सिटी, रेशियल डाइवर्सिटी मैं ऊपर समझा चुका हूँ, प्रजातियों में विभिन्नता, कोई नीग्रोइड है, कोई कॉकेसॉइड है, कोई मंगोलॉइड है, ठीक है, हम नॉर्डिक्स हैं, ये मैं आपको पहले ही ऑलरेडी बता चुका हूँ ऊपर। इसके बाद हम आते हैं वो कौन सी चीज़ है भारत को जो एकता में जोड़ती है। मतलब ये क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है कि भारत में इतनी विभिन्नता है फिर भी भारत में वो कौन से कारक हैं जो भारत को एक कर रहे हैं। तो बड़ा सिंपल सा इसका जवाब है, पेपर वन से शुरू करना है, पेपर वन से दोबारा शुरू करेंगे। सबसे पहले हम आ जाते हैं अपनी कॉमन हिस्ट्री। हमारा एक ही इतिहास है, पूरा जो इतिहास चलता आ रहा है वो हमारा एक इतिहास है। जब एक इतिहास है तो वो यूनिटी की वो है, यूनिटी पैदा करती है। Nationalism in India, class tenth में आपने चैप्टर पढ़ा होगा, इतिहास की बातें करते हैं, हमारा एक इतिहास है तो हम एक है। दूसरा स्टेज आती है हमारी ज्योग्राफी। ऊपर से पहाड़ है, चारों तीनों तरफ से समुद्र है, हम पूरी दुनिया से अलग हैं। हमारे यहाँ पे जो कल्चर डेवलप हुआ है वो और कहीं डेवलप नहीं हुआ, तो हमारी ज्योग्राफी हमको एक करती है। हम एक ही तरीके के क्लाइमेट में हैं, मानसून टाइप ऑफ क्लाइमेट।
बात समझ में आ रही है? ऊपर से हिमालय है, तीन तरफ से समुद्र है, Arabian Sea, Bay of Bengal और नीचे इंडियन ओशन। हम पैक हैं पूरा। जब हम इस तरीके से पैक रहेंगे तो दुनिया का इन्फ्लुएंस हमारे ऊपर इतना नहीं होगा। अभी तो होने लग गया क्योंकि ग्लोबलाइजेशन है, लेकिन उतना इन्फ्लुएंस नहीं होगा और हमारा कल्चर अलग होगा। ये हमारी यूनिटी है। इसके बाद आ जाते हैं सिलेबस के हिसाब से ही चलते हैं। सोसाइटी में देखते हैं, सोसाइटी में हमारी यूनिटी क्या होती है? इमोशनल यूनिटी। इमोशनल यूनिटी का सबसे अच्छा उदाहरण है क्रिकेट मैच। जब भी इंडिया पाकिस्तान का मैच होगा, जब भी इंडिया पाकिस्तान का मैच होगा, तो जब भी इंडिया पाकिस्तान का मैच होगा तब पूरे देश की एकता सामने आती है कि पूरा देश जो है वो एक धागे में पिरो दिया गया है। That is emotion, that is society. और उसी सोसाइटी की बात यहाँ पे हम कर रहे हैं, इमोशनल यूनिटी, जो सोशल यूनिटी मिलती है। फिर क्या कल्चर में यूनिटी मिलती है? हाँ, कल्चर में यूनिटी मिलती है। पूरा हमारा जो दिवाली है वो किसका त्यौहार है? भारत का। होली किसका त्यौहार है? भारत का। मल्टीकल्चरल सोसाइटी कहाँ की है? भारत की। आप कहीं जाते हो तो आप कहाँ के नागरिक हो? भारत के। ये जो सोशल यूनिटी है, हमारी सामाजिक एकता है, वो भी यहाँ पे आती है। इसके बाद आ जाते हैं पेपर टू वाला पार्ट, कॉन्स्टिट्यूशनल आइडेंटिटी। कितना संविधान है भारत में? एक संविधान है। कितनी नागरिकता मिलती है? एक नागरिकता मिलती है। क्या कितना वीज़ा मिलता है भारत में? क्या आपको यदि एमपी से यूपी जाना है या एमपी से महाराष्ट्र जाना है तो क्या कोई वीज़ा लगता है? नहीं लगता है। That is unity. ना इधर से उधर जाने की कोई यूनिटी है, ना स्टेट वाइज कुछ अलग, वो अलग है, मतलब एकता बहुत ही प्रबल है। अब आ जाते हैं इंटर स्टेट मोबिलिटी, वही चीज़ जो मैं बता रहा था। इंटर स्टेट मोबिलिटी, एक राज्य से दूसरे राज्य जाना है, क्या कोई बंदिशें हैं? कोई बंदिशें नहीं है। सिर्फ एक बंदिश है कि अगर कोई ट्राइबल एरिया है तो आप वहाँ पर रहने नहीं जा सकते हो कि उनका कल्चर ख़राब ना हो जाए, वो भी बिल्कुल सही बात है। रिलीजियस को एग्जिस्टेंस, विभिन्न धर्मों का एक साथ रहना। यहाँ पे आपको अपनी कॉपी में नोट्स में दो शब्द लिखने हैं। एक शब्द लिखना है सर्व धर्म, एक शब्द लिखना है सर्व धर्म संभाव, सर्वधर्म संभाव। ये गांधीयन फिलॉसफी है, ये गांधी की फिलॉसफी है, ये आपका एथिक्स में पढ़ेंगे। प्लस एक शब्द और लिखना है यहाँ पे, वसुदेव कुटुंबकम, और एक शब्द और लिखना है यहाँ पे सहिष्णुता या टॉलरेंस। भारत में हर एक धर्म इसीलिए पाया जाता है क्योंकि भारत की जो संस्कृति चली आ रही है वैदिक काल से लेके आज के मॉडर्न काल तक, वो ये संस्कृति है कि हम सर्वधर्म संभाव रखेंगे, मतलब सभी धर्मों के लिए एक सा भाव रखेंगे, हमारे लिए सब लोग रिस्पेक्टेड हैं। और ये हम क्यों रख पाते हैं? क्योंकि हमारे पास टॉलरेंस है।
टॉलरेंस का मतलब है सहन करने की क्षमता है, सहिष्णुता है। वॉल्टेयर क्या कहता है? I may not agree what you will say but I will defend unto my death your right to say so. आप जो कहते हो या आपकी बात से, विचारधारा से मैं सहमत नहीं हूँ, लेकिन आप ऐसा कह सको, इस बात की रक्षा मैं मरते दम तक करूँगा, ये वॉल्टेयर का कहना है। तो जब वॉल्टेयर साहब ये बात कह रहे हैं, इसको हम वैदिक काल से मानते आ रहे हैं कि भाई हमारे देश में कोई भी व्यक्ति आ जाए, कोई भी धर्म आ जाए, हम मान के चलेंगे। एग्जाम्पल यही देने हैं आपको कि according to Gandhian philosophy India follows सर्वधर्म समभाव starting from the Vedic age. हम गांधीयन फिलोसफी के अनुसार सर्वधर्म सर्वधर्म समभाव की भावना को वैदिक काल से अपना के चले आ रहे हैं। इसका जिक्र गांधी ने भी किया है और यही भारत की खासियत है, हमारे यहाँ सहिष्णुता है और यही चीज़ है जो हमें अभी तक जिंदा रखे हुई है। यही UPSC पूछ भी चुकी है। कल्चरल यूनिटी, कल्चरल यूनिटी मैंने अभी आपको बताया, फिलोसफी, लिटरेचर, सबसे अच्छा उदाहरण देखते हैं इसका, ठीक है। बिना एग्जाम्पल्स के तो सोसाइटी में नंबर नहीं मिलेंगे। एग्जाम्पल कैसे लिखना है वो देखते हैं। हम यहाँ लिखेंगे लिटरेचर, ठीक है, हमने यहाँ लिखा लिटरेचर। लिटरेचर में हमने सबसे अच्छा एग्जाम्पल लिया रामायण, सबसे अच्छा एग्जाम्पल लिया रामायण। अब रामायण आपको पता है, एक वाल्मीकि रामायण भी है, एक तुलसीदास रामायण भी है और एक, अ, साउथ में लिखी है कनन ने, उनकी रामायण भी है। अब यहाँ पे क्या है, पूरे देश को जोड़ने के लिए लिटरेचर क्या है, रामायण। भाषाएँ अलग-अलग हो सकती है, वो विविधता है, लेकिन कंटेंट क्या है, एक है, वो क्या है, रामायण। ये फर्क है और यही चीज़ हमको उदाहरण में लिखनी है कि इंडिया कैसे जुड़ा हुआ है। और भी चीज़ें आप देख सकते हो, फिलॉसफी, पाँच छः फिलॉसफी, नौ फिलॉसफी हैं भारत की टोटल, और वो सब की सब कहाँ हैं, एक ही साथ आती हैं। अब हम आ जाते हैं, और भी हम देख सकते हैं इसमें, अ, इसमें क्या है, एक इकोनॉमिक एंगल नहीं डाला गया है। इकोनॉमिक एंगल आप डाइवर्सिटी में भी डाल सकते हैं कि भारत में इकोनॉमिक डाइवर्सिटी है। कैसे इकोनॉमिक डाइवर्सिटी है? इकोनॉमिक डाइवर्सिटी का मतलब है भारत में primary activities, secondary activities, tertiary activities, quaternary activities, quinary activities, ये पांचों प्रकार की गतिविधियां होती हैं। प्राथमिक, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ, पंच, सभी क्षेत्रों की गतिविधियां होती हैं भारत में। इसके बाद एकता क्या है, पूरा भारत जो है वो एक टैक्स रिजीम में बंधा हुआ है। भारत में कितने इनकम टैक्स लगते हैं? एक। भारत में कितने जीएसटी हैं? एक जीएसटी लॉ है कि एक फाइनेंस कमीशन बनता है सेंटर का। ये चीज़ें हैं। भारत की इकोनॉमी, बजट कितना आता है पूरे इंडिया का, एक बजट आता है। तो ये क्या है, एकता का एक माला है जिसमें हम भारत को रोप रहे हैं। ये चीज़ हमको पता होनी चाहिए, ठीक है। जितना आप अच्छे उदाहरण दे पाएंगे उतना यहाँ पे एक ये पेपर है और एक एथिक्स जो उदाहरणों पे जिंदा है, क्योंकि यहाँ पे और कुछ कंटेंट है नहीं, वो कंटेंट सब जगहों से मिला जुला कंटेंट आता है। वो चीज़ें क्या हैं जो भारत की एकता को खतरा पहुंचाती हैं या उसको, अ, तोड़ने की कोशिश करती हैं। तो सबसे पहली चीज़ आती है क्षेत्रवाद।
सिंपल भाषा में समझना है क्षेत्रवाद होता क्या है। क्षेत्रवाद का मतलब है किसी एक पर्टिकुलर क्षेत्र के लिए अपने देश से ज़्यादा प्यार रखना। उदाहरण के लिए एक मुद्दा आपने सुना होगा, पंजाब में बहुत समय से चल रहा है, वो मुद्दा है खालिस्तान का मुद्दा, खालिस्तान इशू। रीजनलिज्म एक अलग टॉपिक है, वो हम पढ़ेंगे बाद में, लेकिन यहाँ पे हमें समझना है खालिस्तान का मुद्दा। वो क्या बात कर रहे हैं कि एक जैसे पाकिस्तान बना, हिंदुस्तान बना, वैसे पंजाबियों का जो खालसा पंथ है उनका एक अलग एरिया होना चाहिए, इसको कहा जाएगा खालिस्तान। तो उनकी जो थ्योरी है वो ये कह रही है कि हमको हमारे क्षेत्र से प्यार है। सेम चीज़ आप देखोगे भारत में जो नॉर्थ ईस्ट इंडिया वाला क्षेत्र है, भारत का जो नॉर्थ ईस्ट इंडिया वाला क्षेत्र है, ये पूरा का पूरा जो इलाका है ये अलग है भारत से, क्योंकि ये जुड़ा हुआ है बहुत थोड़े से इलाके से, और इनका जो कल्चर डेवलप हुआ है ये एकदम अलग कल्चर डेवलप हुआ है, जिसके कारण यहाँ पे अलग-अलग डिमांड्स आपको देखने को मिलेंगी। उदाहरण के लिए यहाँ डिमांड मिलेगी आपको बोडोलैंड की, बोडोलैंड की डिमांड मिलेगी कि भाई हमारा राज्य अलग कर दो आप, हमको अलग देश बना दो, हमें भारत के साथ नहीं रहना। इस भाषा को कहा जाता है रीजनलिज्म। साथ ही साथ रीजनलिज्म की बात आपको मिलेगी। एक, एक आपने उदाहरण देखा होगा या सुना होगा आपने, महाराष्ट्र में पहले एक धारणा चलती थी मराठा मानुस। ये आपको एज इट इज लिखने हैं शब्द जो मैं आपको बता रहा हूँ। मराठा मानुस फिलॉसफी है ये। और मराठा मानुस की फिलॉसफी क्या कहती है? सन ऑफ सॉइल, हम इस धरती के पुत्र हैं, ये हमारी धरती है, हमें किसी और से मतलब नहीं है। That is called Maratha Manus, son of soil philosophy. और ये क्या करते थे, जब केरला से, तमिलनाडु से महाराष्ट्र में लोग काम करने आते थे तो इनको भगा दिया जाता था, इनको मारा जाता था। दैट इज कॉल्ड रीजनलिज्म. हमारा क्षेत्र है, हमारे अलावा यहाँ कोई नहीं आएगा। दैट इज कॉल्ड रीजनलिज्म. ठीक है, तो अब आगे चलते हैं। अब आ जाते हैं हम डेवलपमेंट डेफिसिट। कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जो बहुत विकसित हुए हैं, कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जो उतने विकसित नहीं हो पाए हैं। कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जो बहुत विकसित हुए हैं, कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जो विकसित नहीं हो पाए हैं। जो क्षेत्र विकसित नहीं हो पाए हैं उनको लगता है कि हम भारत के साथ जुड़े हुए हैं इसीलिए विकसित नहीं हो पाए हैं, अतः हमको हमारा इलाका अलग चाहिए। दैट इज कॉल्ड रीजनलिज्म. आप कई उदाहरण देख सकते हैं। उदाहरण के लिए यहाँ पे एक उदाहरण आपको मिलेगा कैसे लोगों ने क्षेत्रवाद किया। तो अभी भी आप देखोगे लोग एक बुंदेला की मांग कर रहे हैं, एक बुंदेलखंड करके अलग इलाके की मांग कर रहे हैं कि उनका कहना है बुंदेलखंड इलाका इसीलिए विकसित नहीं हो पाया क्योंकि ये एमपी से जुड़ा हुआ है, और जब ये एमपी यूपी से अलग हो जाएगा, एक अलग राज्य बनेगा, हमारा क्षेत्र अलग बनेगा, तो वो ज़्यादा निखरेगा। सेम क्षेत्रवाद हमको देखने को मिला विद छत्तीसगढ़।
सेम क्षेत्रवाद हमको देखने को मिला विथ तेलंगाना। तो ये उदाहरण आपको ऐसे ही डालने हैं, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, बुंदेला की मांग हो रही है बुंदेलखंड की कि हमको अलग मिलना चाहिए। ये कहलाता है डेवलपमेंट डेफिसिट या विकास में कमी आने के कारण लोगों में एक भिन्नता का भाव प्रकट हो जाता है कि नहीं, हमें एकता नहीं रखनी है, हम अलग हैं, आप हमको उतना विकास नहीं दे पा रहे हो। डिसाइसिव पॉलिटिक्स पे, तो यार पॉलिटिक्स किस तरीके से एकता का हनन करती है? तो जब भी हम देखते हैं कि जो नेता लोग हैं वो कई संप्रदायों को आपस में लड़वा देते हैं, कई जातियों को आपस में लड़वा देते हैं, तो नेताओं का बहुत प्रभाव पड़ता है और उस पॉलिटिक्स के चक्कर में वॉयलेंस, मिसट्रस्ट, लोगों में एक अजीब सी भावनाएं पैदा हो जाती हैं, उसके कारण एकता का हनन होता है। एथनिक डिफ्रेंसिएशन, हम तमिल हैं, तुम हिंदी बोलते हो, हम तुमसे बात नहीं करेंगे, इस तरीके के जो अंतर होते हैं ये एकता का हनन करते हैं। कुल मिला के जब भी आपको ये लिखना है कि एकता का हनन हो रहा है, उस समय आपको जो चीज़ें आपने यूनिट DIVERSITY में लिखी थी ना कि हमारे यहाँ ये भी है ये भी है, उसको थोड़ा और बढ़ा के बता देना कि यार देखो हमारे यहाँ ये DIVERSITY है, वो DIVERSITY को ज़्यादा महत्व देते हैं, एक को एक को कम देते हैं, उसके कारण जो DIVERSITY है वो टूट रही है। तो एथनिक डिफ्रेंसिएशन। इसके बाद ज्योग्राफिकल आइसोलेशन, ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि भारत में जो नॉर्थ ईस्ट वाला इलाका है, नॉर्थ ईस्ट वाले इलाके में हम इतना जुड़े हुए नहीं है नॉर्थ ईस्ट से, नॉर्थ ईस्ट वाले इलाके से हम जुड़े हुए नहीं है क्योंकि ये सिलीगुड़ी से टूटा हुआ है। सिलीगुड़ी एक छोटा सा इलाका है, चिकन नेक है, चिकन कॉरिडोर है, वहाँ से वो अलग होता है और जब वहाँ से वो अलग होता है तो उनके साथ इतना जुड़ाव नहीं है और इसलिए वो अपने आप को अलग महसूस करते हैं, तो यूनिटी को खतरा रहता है। इसके बाद हम आ जाते हैं हमारा इंटर रिलीजियस कॉन्फ्लिक्ट। ये तो बिल्कुल बताने की ज़रूरत नहीं है, सबसे फेमस है हमारे यहाँ से, आप देख सकते हो Sikh Hindu conflict after after कब हुए थे? 1984, ऑपरेशन ब्लू स्टार, याद है? ये एग्जाम्पल्स लिखने हैं भाई। Operation blue star, Indira Gandhi, Hindu Sikh conflict, Gujarat 2002 Godhra, Hindu Muslim conflict, Muzaffarnagar Hindu Muslim conflict, यही लिखना है आपको। एग्जाम्पल्स के बिना आप कॉन्फ्लिक्ट नहीं बता सकते हो। अब आपको देखिए यहाँ पे सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि आप ये लिख पाएँ कि ये जो भी चीज़ हमने अभी तक पढ़ी है उसको आगे कैसे प्रमोट करना है। तो एकता प्रमोट करने के लिए सबसे अच्छी चीज़ें होती हैं एजुकेशन, अवेयरनेस, वी फीलिंग, हम की भावना, इनको बढ़ावा दिया जाए तो एकता अपने आप बढ़ जाती है। अब इतना ज्ञान लेने के बाद पहले देखते हैं क्वेश्चन बनता है कि नहीं।
पहले क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन बनता है कि नहीं। Describe any four cultural elements of diversity of India and rate their relative significance in building national identity. तो भाई अब आपको चार ऐसी चीज़ें बतानी है, किसकी? कल्चर की, संस्कृति की चार ऐसी चीज़ें बतानी है जो भारत में विविध हैं और DIVERSITY OF INDIA में है कल्चरल एलिमेंट्स, और उसको रेट करना है सिग्निफिकेंस में कि वो राष्ट्र की पहचान बनाते हैं, नेशनल आइडेंटिटी बनाते हैं। तो सबसे पहले तो भाई तो हमें समझ में आना चाहिए कल्चर क्या होता है। कल्चर क्या होता है। अच्छा ऐसा करते हैं, इस क्वेश्चन को हम जब क्वेश्चन वाला वीडियो बनाएँगे तब डिस्कस करेंगे। आप ये क्वेश्चन लिख के मुझे सेंड करो, ये क्वेश्चन लिख के आप मुझे सेंड कर सकते हैं। मैं नीचे इसमें अपना ईमेल आईडी डाल दूँगा, Telegram नंबर डाल दूँगा, आप ये क्वेश्चन लिख के मुझे सेंड कीजिए। जितना नॉलेज अभी तक लिया है क्या उसके हिसाब से हम ये क्वेश्चन लिख सकते हैं? मैं आपको गारंटी देता हूँ मैं उतने ही नॉलेज में ये क्वेश्चन कराऊंगा। जो बच्चे मुझसे क्लास में पढ़ते हैं उनको पता है मैं पहाड़ नहीं पढ़ाता हूँ, मैं थोड़ा पढ़ाता हूँ, उसको अप्लाई करना सिखाता हूँ। तो यहाँ भी हम वही चीज़ करेंगे। इसको आप लिखिए, मुझे सेंड कीजिए, फिर हम देखते हैं कि क्या हम इसको उतने ही नॉलेज से कर पाते हैं कि नहीं। जल्दी से आ जाते हैं हम CASTE SYSTEM पे, क्योंकि CASTE SYSTEM बहुत इंपॉर्टेंट है। CASTE SYSTEM आखिर होता क्या है? What is CASTE SYSTEM? CASTE SYSTEM आखिर होता क्या है भाई? कास्ट असल में ना एक सामाजिक स्तर का तरीका है और कुछ भी नहीं है। कास्ट एक सामाजिक स्तर का तरीका है जिसमें जो कास्ट है वो एंडोगेमस होती है, मतलब कास्ट के अंदर ही शादियां होती हैं, अंतर विवाह जो होता है वो कास्ट के अंदर ही होता है। कास्ट जो है वो पैदा, पैदा होने के साथ मिलता है, बाय बर्थ मिलता है, और ये हायरार्की में या हेरिडेटरी रूप से, अनुवांशिकी रूप से चलती चली जाती है, ये कास्ट कहलाती है। कास्ट एक सामाजिक स्तरीकरण है जो इन सब चीज़ों पे खड़ा बैठता है, उसको कहा जाता है कास्ट। ठीक है, तो हम डायरेक्ट शुरू करते हैं कास्ट की डेफिनेशन से। That caste is defined as a hereditary endogamous group. What is endogamous? Endogamous मतलब एक ही परिवार का हिस्सा। एंडोगेमस मतलब एक ही गोत्र में जो रहते हैं। एंडोगेमस मतलब जो प्योरिटी होती है ना, कि अगर इस पर्टिकुलर कास्ट से हैं तो उसी कास्ट के लोग रहेंगे। एंडोगेमस जहाँ पे एक ही, एक ही ग्रुप में शादी होती है। हैविंग अ कॉमन नेम, पीछे का सरनेम एक होता है। कॉमन ट्रेडिशनल वैल्यूज, ऑक्यूपेशन, काम वो एक ही तरीके से करेंगे। उदाहरण के लिए ये रिपोर्टें मैं जो दे रहा हूँ ये लिखनी है आपको। क्या रिपोर्ट है? NCRB, National Crime Record Bureau, 97% लोग जो मैनुअल स्केवेंजिंग करते हैं, गटर साफ करते हैं, वो कौन सी कास्ट से आते हैं? एससी कम्युनिटी से। वो एससी कम्युनिटी से आते हैं। यही रिपोर्टें लिखनी है भाई। इनका ऑक्यूपेशन फिक्स रहता है। उदाहरण के लिए यदि कोई आपने देखा होगा ताम्रकार होंगे, वो यूटेंसिल्स बर्तन का बिजनेस करेंगे। गुप्ता जैन होंगे, ये आपको हमेशा ग्रोसरी शॉप्स या होलसेल बिजनेस करते हुए मिलेंगे। तो ये चीज़ें बाय कास्ट फिक्स होती हैं, बाय कास्ट यहाँ पे इंडिया में देखी जाती है कि ये इस तरीके से फिक्स करी गई हैं। इसके बाद हम आते हैं common culture relatively rigid in matters of mobility. Rigid in matters of mobility का मतलब है कि एक स्तर से दूसरे स्तर जाने के लिए थोड़े से जटिल है, ये इतना फ्रीली नहीं मूव करेंगे, ये अपने जो ग्रुप में ब-, ब-, बंधे हुए हैं ना, ये उसमें बंधे ही रहेंगे। That is rigidity in the matters of mobility. Distinctive status and forming a single homogeneous community. ये एक संप्रदाय बनाते हैं पूरी कास्ट मिलके, एक कास्ट मिलके एक संप्रदाय बनाती है, that is caste. It is an institutional arrangement. ये एक संस्थागत संरचना है, संगठन है जो भारत के वैदिक काल से चला आ रहा है। अब वर्ण और जाति में क्या अंतर होता है? भाई वर्ण और जाति में इतना, इतना अंतर है कि वर्ण का मतलब है आप जन्म के साथ नहीं, अपने कार्य के आधार पर निर्धारित होते हो। यदि आप ज्ञान दे रहे हो तो आप ब्राह्मण हो, यदि आप लड़ाई लड़ रहे हो तो आप क्षत्रिय हो, यदि आप व्यापार वाणिज्य में हो तो आप वैश्य हो। इस प्रकार से ये विभाजन किया गया है। और जाति का मतलब है आप जिस कुल में जन्म लिए हो आप वही काम करोगे, दैट इज जाति। तो जाति अच्छी नहीं है समाज के लिए। समाज के लिए अच्छा क्या है? समाज के लिए वर्ण बेहतर है, लेकिन जाति बेहतर नहीं है। मेरे हिसाब से तो विभाजन कोई भी बेहतर नहीं है। हमें ये हिस्ट्री ऑफ CASTE SYSTEM नहीं पढ़ना है, पढ़ने के लिए दी गई है यहाँ पे, इतना कोई खास ज़रूरी नहीं है। कास्ट और क्लास ज़रूर पढ़ना है। एक यहाँ पे क्वेश्चन आपको मिलेगा दैट मॉडर्न टाइम्स में जो कास्ट है वो क्लास में बदलती जा रही है। अब अंतर क्या है एक, अ, जाति में और श्रेणी में? तो भाई जाति जो होती है ना वो जन्म के आधार पे होती है। जाति जो होती है वो जन्म के आधार पे होती है, लेकिन श्रेणी जो होती है वो आपकी एजुकेशन, मनी, वेल्थ, पावर के आधार पे होती है। तो हम ये लिख सकते हैं कि जाति बर्थ पे डिपेंड करती है, ना कि अमाउंट ऑफ मनी, नॉलेज और एजुकेशन पे। उसका मतलब नहीं है जाति का कि आपके पास कितना पैसा है, आपके पास कितना ही पैसा रहे आप उस जा-, जिस जाति में उसी जाति में रहोगे। हमने ऊपर एक वो वर्ड पढ़ा था रिजिड, ये जटिल होती है, लेकिन क्लास जटिल नहीं होती है। क्लास में आपने जितना एजुकेशन ले लिया, आपने जितना पैसा कमा लिया, आप उस श्रेणी में आ गए। अपर क्लास, मिडिल क्लास और लोअर क्लास। यदि बहुत पैसा तो अपर क्लास, नहीं तो मिडिल क्लास, नहीं तो लोअर क्लास। क्लास मोबाइल होती है। In general there is no vertical social mobility, वही वाली बात है। अब क्या होता है social mobility? Vertical social mobility मतलब शूद्र, वैश्य, क्षत्रिय, ब्राह्मण। अब अगर आप ये इस क्षेत्र में हो या इस कास्ट में हो तो आप कभी भी यहाँ नहीं पहुँच सकते, चाहे आप कितनी भी वेल्थ कमा लो। तो हम कह सकते हैं कि जो यहाँ पे आपकी लंबवत गतिशीलता है या स्तर में ऊँचा जाना है वो नहीं हो सकता। लेकिन जब हम बात करते हैं हमारे क्लास की, तो यहाँ वर्टिकल में बोथ सोशल भी होती है और हॉरिजॉन्टल भी होती है। मतलब हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों तरीके की मोबिलिटी होती है। उदाहरण के लिए आप मिडिल क्लास में हैं, मिडिल क्लास में आप इधर से इधर भी आ सकते हैं, और अगर आप लो क्लास में हैं तो लो क्लास में आप इधर से ऊपर भी जा सकते हैं। मतलब अगर आप लो क्लास में हैं तो आप मिडिल क्लास में आ सकते हैं। मिडिल क्लास में रहते हुए ही upper middle class, lower middle class दोनों में ऐसे ऐसे भी शिफ्ट हो सकते हैं और उसके बाद और ऊपर भी जा सकते हैं हायर क्लासेस में। ठीक है, तो आप जितना ज़्यादा आप पैसा और ज्ञान हासिल करेंगे उतना आपका श्रेणी बढ़ेगी, लेकिन कास्ट में चेंज नहीं आता है। Members are not normally not conscious of their social status. इनको अपने सामाजिक स्तर की इतनी समझ नहीं होती है, लेकिन जो क्लास होते हैं उनको पता होता है कि हमारी समाज में क्या स्थिति है, कहीं हम दबे कुचले लोगों में तो नहीं आ रहे हैं। Caste system accept members to follow certain customs and folkways. Caste हमेशा आपको कुछ रीति रिवाज मानने के लिए बाध्य करेगा, लेकिन सोशल जो क्लास है वो ऐसी कोई चीज़ नहीं रखती है कि अगर आप अपर क्लास हैं तो आप रोड पे खड़े होकर फुल्की नहीं खा सकते, ऐसा कोई चीज़ यहाँ पे नहीं है। क्लास जो है वो आपको किसी भी बंधन से अलग करती है। कास्ट जो है वो आपको कुछ रिचुअल्स और सांस्कृतिक चीज़ों में बांधती है। और it is impossible for a person to marry outside the caste without social annoyance. अगर बिना सामाजिक विवादों के अंतरजातीय विवाह करना आज भी एक समस्या है देश में, लेकिन क्लास के साथ ऐसा कुछ नहीं है। अगर हाई क्लास है तो हाई क्लास में शादी कर सकता है, हाई क्लास है तो लो क्लास में भी शादी कर सकता है, हाई क्लास है तो मिडिल क्लास में भी शादी कर सकता है। तो क्लास के साथ ये समस्याएँ नहीं है, लेकिन कास्ट के साथ ये समस्याएँ है। अब यहाँ पे मैं आपसे एक चीज़ पूछूँगा, अभी हम आगे देखेंगे कि जो आज की कास्ट है वो धीरे-धीरे क्लास में परिवर्तित होती जा रही है। मतलब जो CASTE SYSTEM था वो धीरे-धीरे क्लास सिस्टम बनता जा रहा है, और उसको कैसे लिखना है आंसर वो हम जब आंसर की बात करेंगे तब देखेंगे। फीचर्स क्या होते हैं CASTE SYSTEM के, जल्दी से समझ लेते हैं। Features of the caste system. Caste system के फीचर्स हैं segmental division of society. Segmental division of society का मतलब है ये भारतीय समाज को, ये INDIAN SOCIETY को अलग-अलग श्रेणियों में बांट देता है, स्ट्रेटा में बांट देता है, स्तर में बांट देता है। और उस स्तरों को आपको सिर्फ कुछ नहीं करना है, एक ऐसा पिरामिड बनाना है और पिरामिड में नाम लिखने हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र।
और कुछ नहीं करना है। That is segmental division of society. एक ब्राह्मण सेगमेंट है, एक क्षत्रिय है, एक वैश्य है, एक शूद्र, ऐसे चार सेगमेंट बांटने हैं और लिख देना है ये कास्ट जो होती है वो सेगमेंटल डिवीजन ऑफ सोसाइटी प्रदान करती है। हायरार्की, हायरार्की का मतलब होता है किसी छोटी जगह से ऊपर की जगह जाना। तो CASTE SYSTEM जो है इंडिया में वो एक हायरार्की प्रदान करती है, ना केवल एक सेगमेंट देती है कि चार अलग-अलग श्रेणियां हैं, बल्कि श्रेणियों का वो भी बताती हैं कि एक श्रेणी थोड़े निम्न स्तर पे है, एक उससे ऊपर है, एक उससे ऊपर है, एक उससे ऊपर है। यहाँ पे आप हिस्ट्री का जो आपका द्विजा वाला कंसेप्ट है, द्विजा वाला कंसेप्ट है, उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एंडोगेमी, एंडोगेमी क्या होता है? एंडोगेमी का मतलब है, एंडोगेमी का मतलब है एक ही जाति में विवाह, अपनी ही जाति में विवाह करना है। एंडोगेमी का मतलब है most fundamental characteristics of caste system, because the members of a caste system should marry within their own caste और सब कास्ट। अपनी जाति के बाहर शादी करना आज भी एक गुनाह माना जाता है कई गांवों में, इसीलिए एंडोगेमी सबसे ज़्यादा क्या है, फंडामेंटल फीचर है कास्ट का। सिविल एंड रिलीजियस डिसेबिलिटीज, सामाजिक व धार्मिक अपंगताएं प्रदान करता है। कैसे प्रदान करती है कास्ट ये अपंगताएं? यदि आपको पता होगा, मैं यहाँ पे थोड़ा सा टॉपिक से अलग बता रहा हूँ। पुराने समय में, पुराने समय में जब कोई दासी, सॉरी सॉरी, जब कोई रॉयल फैमिली की वुमेन, शाही खानदान की महिला किसी दास से विवाह करती थी, किसी दास से शादी करती थी, तो उनके बच्चे को बोला जाता था चंडाल। इनके बच्चे को बोला जाता था चंडाल। और ये चंडाल जब शहरों में आते थे तो लोग, अ, घंटियां बजा के लोगों को सतर्क करते थे कि ये चंडाल आ रहे हैं, हमें शहर खाली कर देना चाहिए क्योंकि इनके आने से हम अशुद्ध हो जाएंगे। ठीक है, तो ये जो फिलॉसफी है ये हमारे ऊपर, ये इसलिए बता रहा हूँ मैं कि सिविल और रिलीजियस डिसेबिलिटीज़ मतलब हमारे ऊपर कुछ अपंगताएं डालती है कि यदि आप पर्टिकुलर जाति से, आप ऋग्वैदिक काल में देखो, जैसे अगर आप, अ, शूद्र से हो, शूद्र जाति से हो तो आप वेद नहीं पढ़ सकते, दैट इज रिलीजियस डिसेबिलिटी। ये एग्जाम्पल लिख लीजिए, ये डालने हैं। ठीक है, अगर आप, अ, जैसे बी आर अंबेडकर जिस जाति से थे, यदि आप उससे हो तो आप पॉन्ड से पानी नहीं भर सकते, दैट इज सिविल डिसेबिलिटी। ये सारी चीज़ें आपको एग्जाम्पल में डालनी है। इसके विरोध में बी आर अंबेडकर ने जो किया वो एक बार क्वेश्चन में पूछा भी हुआ है। हेरिडिटरी ऑक्यूपेशन, ये मैं पहले ही बता चुका हूँ। अनुवांशिकी व्यवसाय, आप जिस जाति में पैदा हुए हो आप वही व्यवसाय करोगे, ये जाति का एक इंपॉर्टेंट फीचर है, ये हम पहले ही देख चुके हैं एग्जाम्पल्स के साथ। अनटचेबिलिटी, अनटचेबिलिटी छुआछूत कैसे करते हैं भाई, तुम छोटी जाति के हो, हम तुम्हें छुएंगे नहीं, साथ में बैठ के खाना नहीं खाएंगे। मैनुअल स्केवेंजिंग, गटर साफ करना, मैनुअल स्केवेंजिंग इंसानों के द्वारा। ये मैंने अभी ऊपर आपको एक आंकड़ा दिया कि आज भी भारत में 97% लोग किससे आते हैं, एससी कम्युनिटी से।
और ये असल में manual scavengers and their rehabilitation act 2013 के अंतर्गत एक आ, कानूनी अपराध है, क्रिमिनल ऑफेंस है ये आईपीसी की धारा में, लेकिन फिर भी लोग करे जा रहे हैं। कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व मैकेनिज्म, ये पॉइंट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी हम देख लेते हैं। The status of caste is carefully protected, not only caste laws but also by convention, they openly enforced by the community. जो कास्ट के लॉज हैं कि तुम फलाना जाति से हो, तुम ढिमकाना जाति से हो, ये समाज में इतने जटिल हैं कि ये आज भी समाज के कानूनों में ही चले जा रहे हैं, इनको कोई लीगल कानून की ज़रूरत नहीं है। क्वेश्चन कहाँ से आएगा? क्वेश्चन आएगा यहाँ से कि कास्ट बदल कैसे रही है, कास्ट में ट्रांसफॉर्मेशन कहाँ से आ रहा है। यहीं से क्वेश्चन आज का होमवर्क भी है, कास्ट में ट्रांसफॉर्मेशन कहाँ से आ रहा है। तो कास्ट में ट्रांसफॉर्मेशन भाई ऐसे आ रहा है, इंटर कास्ट मैरिज, समझने की ज़रूरत नहीं है। इंटर कास्ट मैरिज आप सिंपल लिख सकते हो, ब्राह्मण शादी कर रहे हैं वैश्य से, ब्राह्मण शादी कर रहे हैं शूद्र से, ये बहुत देखा गया है भारत में। वो कोई भी एग्जाम्पल आप लिख सकते हो इंटर कास्ट मैरिजेस के, कोई आप उनका लिख सकते हो, कोई बड़े फिल्म सेलिब्रिटीज़ हों उनने कोई ऐसी शादी करी हो inter caste marriage. Declining in the supremacy of Brahmans. अब देखो ब्राह्मण्स का जो वो था महत्व था उस समय वैदिक काल में, वो आज के समय में नहीं है। तो ब्राह्मण्स क्या हुआ है, सामाजिक और धार्मिक स्पीयर में जो उनको पहले सुप्रीमेसी मिलती थी, सुप्रीमेसी मतलब संप्रभुता मिलती थी, एक ऊंचा स्तर मिलता था, वो अब धीरे धीरे खत्म होता चला गया है, क्योंकि अब हम किसकी तरफ आगे बढ़ रहे हैं, सेक्युलरिज्म और वेस्टर्नाइजेशन। हम बात कर रहे हैं धर्मनिरपेक्षता और पाश्चात्य संस्कृति की, और पाश्चात्य संस्कृति में ब्राह्मणों का इतना कोई रोल नहीं है। तो जैसे जैसे पाश्चात्य संस्कृति भारत में ज़्यादा आ रही है, तो हमारा जो ब्राह्मणों के प्रति एक ऊंचा देखने का नज़रिया था वो धीरे धीरे कम होता चला जा रहा है। ऊपर से हम देखेंगे ब्राह्मण आजकल करप्ट प्रैक्टिसेस में भी ज़्यादा इन्वॉल्व हैं कि ब्राह्मण पहले माना जाता था कि वो नॉनवेज नहीं खाते, लेकिन आजकल सबसे ज़्यादा वही खाते हैं। तो इस तरीके के करप्ट प्रैक्टिसेस में भी ब्राह्मण इन्वॉल्व हैं। चैलेंज टू ऑर्थोडॉक्सी, ऑर्थोडॉक्सी का मतलब होता है रूढ़िवादी जो हमारी सभ्यताएं हैं उनको एक चुनौती दी जा रही है। जैसे चाइल्ड मैरिज होती थी, विडो री मैरिज होती थी, कन्वर्जन होता था, इनसेंसिटिविटी होती थी ऊंची क्लास के खिलाफ, ये सारी चीज़ों की आजकल वैल्यू ख़त्म होती जा रही है। हम पुरानी रूढ़िवादी सभ्यताओं को चुनौतियां दे रहे हैं, किसके थ्रू, किसके थ्रू दे रहे हैं चुनौतियां? एजुकेशन, अवेयरनेस, वैश्वीकरण, जागरूकता, ग्लोबलाइजेशन, यही सारी चीज़ें हैं। Changes in commensality, people are no more confined to their place of origin. आजकल लोग गांव में नहीं है। क्यों गांव में नहीं है? क्योंकि यहाँ पे क्या होने लग गया है, माइग्रेशन, प्रवास।
और जब प्रवास होने लग जाता है, माइग्रेशन होने लग जाता है, तो माइग्रेशन के केस में क्या होता है, लोग एक जगह पे नहीं रहते। यूपी से, बिहार से, वेस्ट बंगाल से सब लोग कहाँ आ रहे हैं काम करने, सूरत या मुंबई आ रहे हैं। और जब ये यहाँ पे आते हैं तो मिलों में जब वो चरखा चलाते हैं तो उनसे ये नहीं पूछा जाता कि आपकी जात क्या है, उनसे पूछा जाता है काम करते आता है तो काम करो। कहने का मतलब है लोगों में इतना प्रवास हो गया है कि ये जाति वगैरह की वैल्यू धीरे धीरे कम होती चली जा रही है। ऑक्यूपेशनल चेंजेस, ऑक्यूपेशनल चेंज का मतलब क्या है? आज सीडीएस में भर्ती के लिए एक ब्राह्मण भी एप्लीकेशन डालता है, एक शूद्र भी डालता है, एक क्षत्रिय भी डालता है, एक वैश्य भी डालता है। आज एक आईएएस ऑफिसर, आईएएस ऑफिसर कोई भी बन सकता है। आज कोई भी कोई भी काम कर सकता है, किसी के लिए कोई बंदिश नहीं है कि ये काम आप नहीं कर सकते हो। ये ऑक्यूपेशनल चेंज आया है जिसके कारण जो CASTE SYSTEM था वो धीरे धीरे ब्रोक डाउन होता चला जा रहा है। स्पीयर ऑफ कल्चर, हमारा जीवन जीने का तरीका, मोड ऑफ लाइफस्टाइल, स्कूल में एक साथ बैठ के खाना खा रहे हैं, मोड ऑफ लाइफस्टाइल है, चेंज होता चला जा रहा है। एक साथ बिग बाजार में जाके शॉपिंग कर रहे हैं, मोड ऑफ लाइफस्टाइल है। रिचुअल्स हैं, जो ये लोग हैं जिनको हम पहले लो कास्ट मानते थे, वो लोग ऊंचे कल्चर की ज़्यादा चीज़ें फॉलो कर रहे हैं। वो हम देखेंगे उसको क्या बोलते हैं, संस्कृतिकरण बोलते हैं, आने आने आगे आने वाले टॉपिक में है ये। तो ये सारी चीज़ें जो हैं, ये सारी चीज़ें क्या हैं, ट्रेडिशनल प्रैक्टिसेस को चेंज कर रही हैं। और ये ट्रेडिशनल प्रैक्टिसेस जो चेंज हो रही हैं, पूजा करने का तरीका, रीति रिवाज, इनके कारण क्या हो रहा है, कास्ट चेंज हो रही है। एटीट्यूडनल चेंज, लोगों में देखने का नज़रिया बदल गया है, लोग पढ़े लिखे हो गए हैं, कास्ट की तरफ लोगों का नज़रिया चेंज होने लग गया है धीरे धीरे। ज्यूरिसडिक्शन, जो सरकारें हैं वो कई कदम उठा रही हैं। तो ये कुछ चीज़ें हैं। अब हम आ जाते हैं वो कौन सी चीज़ें हैं जो CASTE SYSTEM को चेंज करती हैं, फैक्टर्स क्या क्या हैं, और ये शब्द आपको पता होने चाहिए, ठीक है। ये तो हमने देख लिया CASTE SYSTEM क्यों चेंज हो रहा है, ठीक है, कैसे चेंज हो रहा है। यहाँ पे हम देखना है वो मेन आइडियोलॉजी क्या है जिसके कारण CASTE SYSTEM चेंज हो रहा है। सबसे पहले आता है संस्कृताइजेशन या संस्कृतिकरण। ये क्या हो रहा है कि जो लोग अपने आप को पहले लो कास्ट मानते थे, लो क्लास मानते थे, वो ऊंची वाली क्लास की चीज़ों को फॉलो कर रहे हैं, वो वेस्टर्न कल्चर को फॉलो कर रहे हैं, वो हाई क्लास लोगों को फॉलो कर रहे हैं, वो इंडियन कल्चर को फॉलो कर रहे हैं, और इसीलिए वो क्या हो गए हैं, संस्कृताइज्ड हो गए हैं, उनको संस्कृतिकरण हो गया है। जैसे वेजिटेरियनिज्म एंड टोटलिज्म, ये शब्द आने चाहिए भाई आंसर में। शाकाहारी व नशा पत्ता छोड़ देना, तो टीटोलिज्म का मतलब होता है नशा पत्ता छोड़ देना, कोई भी इंटॉक्सिकेंट ना लेना। तो संस्कृताइजेशन का मतलब है जो लोग हैं जो अपने आप को पहले निचले स्तर का समझते थे समाज में, उन वो आजकल शाकाहारी बन रहे हैं, शराब पीना वगैरह छोड़ रहे हैं, जिसके कारण वो अपने आप को दिखा रहे हैं कि हम अब संस्कृताइज हो चुके हैं, हमारा संस्कृतिकरण हो सक हो चुका है। पाश्चात्य सभ्यता, वेस्टर्नाइजेशन, एजुकेशन, फूड, ड्रेसिंग, आजकल हर कोई एक से कपड़े पहन रहा है, western style, jeans top, jeans T shirt, कुर्ते पजामे का फैशन अब सिर्फ शादियों तक सीमित रह गया है। खाना खाने का है तो हम मैकडोनल्ड जाएंगे, मैकडोनल्ड्स जाएँगे, हम डोमिनोज जाएँगे। तो ये सारी चीज़ें चेंज होती चली जा रही है वेस्टर्नाइजेशन, मॉडर्नाइजेशन, इंडस्ट्रियलाइजेशन हो गया, शहरीकरण हो गया, औद्योगिकरण हो गया, हाई स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग हो गया, डेवलपमेंट ऑफ सिविलाइजेशन हो गया। ये सारी चीज़ें जो हमने शब्द सारे पढ़े हुए हैं। इंडस्ट्रियलाइजेशन का एग्जाम्पल है आपका इंग्लैंड हो गया, ये सारे उदाहरण भी आपने पढ़े हुए हैं। शहरीकरण का उदाहरण है दिल्ली, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग का उदाहरण है दिल्ली, बेंगलोर, चेन्नई। ये सारे उदाहरण आपको लिखने हैं कि जहाँ पे जीवन जीने का स्तर ऊंचा रहेगा वहाँ पे लोग जाति भेद की बात नहीं करेंगे। दिल्ली में क्या होता है, एक ही अपार्टमेंट है, रहने की जगह नहीं है, सब लोग एक ही जगह रह रहे हैं, कोई विवाद नहीं है। डोमिनेंट कास्ट, पहले माना जाता था कि किसी एक क्षेत्र में कोई लोग इकट्ठा हैं, जैसे भारत में कोई, अ, किसी एमपी में ले लीजिए, किसी एक इलाके में मान लीजिए शेड्यूल्ड ट्राइब्स इकट्ठा हैं तो वहाँ पे ट्राइब्स का वर्चस्व रहेगा। अब लोकतंत्र के बाद किसी क्षेत्र में यदि एससी लोग ज़्यादा हैं, अलीराजपुर वाले साइड, झाबुआ वाले साइड यदि एससी लोग ज़्यादा हैं तो एससी लोगों का वर्चस्व रहेगा। तो उस क्षेत्र में वो एक जो कास्ट डोमिनेंट होगी वो अपनी पैदाइश से डोमिनेंट नहीं है, वो अपने मौजूदगी से डोमिनेंट है। ये चीज़ हमको पता चलती है कि किसी क्षेत्र में यदि कास्ट है वो कंसिडरेबल इकोनॉमिक और पॉलिटिकल और सोशल पावर ले लेती है, जिसके कारण कास्ट जो है वो, अ, डोमिनेंट हो जाती है, किसी इलाके में मजबूत हो जाती है। इंडस्ट्रियलाइजेशन एंड अर्बनाइजेशन, ये हम पहले ही देख चुके हैं, लोगों का जीवन स्तर बढ़ता है इससे। शहरीकरण मतलब मॉडर्न वैल्यूज आती हैं जिसके कारण कास्ट चेंज हो रही है। डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन, डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब है पंचायती राज व्यवस्था जो भारत में लाई गई। पंचायती राज व्यवस्था में क्या किया गया? पंचायती राज व्यवस्था में दिया गया रिजर्वेशन, और रिजर्वेशन भी किसको दिया गया? ये 33% वुमेन को, और पॉपुलेशन के आधार पे किसको दिया गया? जितनी तुम्हारी पॉपुलेशन है उस-, उसके आधार पे दिया गया एससी और एसटी को। तो जब ये भी दिया गया उसके कारण क्या हुआ, लोगों में जाति का जो स्तर है वो उठने लगा, और जिसकी हम बात कर रहे थे कि ये वाली मोबिलिटी नहीं होती है, इस तरीके से जाति ऊपर जाती नहीं है, वो जाना शुरू हो गई। Caste and politics, caste and politics, कुछ पार्टियों के नाम याद हैं? बहुजन समाजवादी पार्टी, उदाहरण के लिए दे रहा हूँ सिर्फ। इन्होंने क्या किया, पॉलिटिक्स में आए, पॉलिटिक्स में आने के बाद अपने आप को पावर में लाया, और पावर में लाने के बाद कास्ट में जो उनका स्तर था उसको ऊंचा किया। जब ये कास्ट में उनका स्तर उन्होंने ऊंचा किया, जब इस तरीके से उन लोग वो ऊपर गए, तो उसको हमने कहा कि कास्ट एंड पॉलिटिक्स में वो ऊपर जा रहे हैं। लेजिस्लेटिव मेजर्स, क्या लेजिस्लेटिव मेजर्स किए गए आपको बहुत अच्छे से पता है। लेजिस्लेटिव मेजर्स में एक आया था सिविल राइट्स एक्ट, नहीं भी पता तो बिल्कुल उदाहरण में लिखना है ये सिविल राइट्स एक्ट 1955 का, 1955 का है सिविल राइट्स एक्ट। इसके बाद एक और एक्ट आया है S C S T अबॉलिशन ऑफ एट्रोसिटीज एक्ट, इसको हम सिंपली बोलते हैं S C S T act. ये भी एक एक्ट आया है, इसका ईयर ढूंढ के लिख लेना कब आया है, अराउंड 86 के आसपास है ये, ठीक है। तो ये कानून लाए गए ताकि यदि कोई भी अनटचेबिलिटी या जाति विरोध की घटनाएं होती हैं तो उस पर लोगों को सज़ा दी जा सके, ये चीज़ यहाँ पे लाई गई। अब लास्ट पार्ट जो आता है कास्ट का, इसके बाद हम एक क्वेश्चन देखेंगे जल्दी से। लास्ट पार्ट जो आता है कास्ट का वो है हमारा paradox in present caste system. और क्वेश्चन यही आता है कि आज के समय में कास्ट कहाँ देखने को मिल रही है, आज हमको जाति कहाँ देखने को मिल रही है। तो आज भाई हमको जाति देखने को मिल रही है पॉलिटिक्स में। पॉलिटिक्स में कास्ट बहुत गहन तरीके से देखने को मिल रही है। डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन में, डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन अभी अपन ने ऊपर पढ़ा, क्या है ये, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण, वहां देखने को मिल रही है कि एससी सरपंच बन रहा है कि एसटी सरपंच बन रहा है। इसमें एसटी नहीं आएगा, ठीक है, ये पूरा का पूरा जो है ना वो एससी के लिए है, शेड्यूल कास्ट के लिए है, अनुसूचित जातियों के लिए है, ना कि जनजातियों के लिए। तो आज के समय कास्ट कहाँ देखने को मिल रही है, पॉलिटिक्स में, पंचायती राज व्यवस्था में, कास्ट बेस्ड अफर्मेटिव एक्शन जैसे रिजर्वेशन, एजुकेशन, जॉब्स, इन सब जगहों पे। साथ ही साथ कास्ट आज के समय कहाँ देखने को मिल रही है, मैरिज के जो एडवर्टाइजमेंट आते हैं, जो मैरिज के एडवर्टाइजमेंट आते हैं कि आपने देखो, मैं आपको एक सिंपल सा दिखा रहा हूँ मैरिज एडवर्टाइजमेंट सिंपल में, ये देखिए मैट्रिमोनियल, वर की वर चाहिए है अग्रवाल ब्राह्मण, साफ देख सकते हैं आप, ढूंढने मत लग जाना अपने लिए यहाँ पे, अभी आपकी उम्र नहीं है इसकी, ठीक है। तो ये तो चलो कुछ होगा, ये तीन यहाँ पे दिए हैं। मैरिज एक आज का समय है। एक मैं आपको बताने जा रहा हूँ घेटोआइजेशन। घेटोआइजेशन, घेटो का मतलब होता है, घेटो का मतलब होता है जहां पे एक जैसे लोग झुंड में रहते हैं। उदाहरण के लिए आपने कई बार सुना होगा अग्रवाल मोहल्ला, बंगाली मोहल्ला, ब्राह्मण मोहल्ला, चौधरी मोहल्ला, ये सारे मोहल्ले किसके नाम पे, जातियों के नाम पे हैं। तो ये घेटोआइजेशन में हमको देखने को मिलता है। इसके अलावा हमको देखने को मिलता है दबाव समूह में, प्रेशर ग्रुप्स में। कैसे दबाव समूह में आपने देखा होगा जाट आंदोलन, जाट आंदोलन किसकी मांग कर रहे थे, जाट लोगों को आरक्षण देने की मांग कर रहे थे। इसके बाद आपने एक चीज देखी होगी जाट आंदोलन के बाद मराठा आंदोलन, भाई ये सारे एग्जाम्पल्स हैं जो मैं बता रहा हूँ, सब लिखने हैं। मराठा आंदोलन, तो ये जो सारी चीज़ें हैं, अब आप देख सकते हैं ये, ये जितनी सारी चीज़ें मैंने बताई ये आज के समय जाति यहाँ देखने को मिलती है। ये क्वेश्चन आया हुआ है कि आज के समय जाति कहाँ देखने को मिलती है, तो आज के समय जाति यहाँ देखने को मिलती है। जाति कमज़ोर कहाँ हुई है, हायरार्किकल स्ट्रक्चर, नीचे से ऊपर का जो स्तर है कि तुम बहुत नीचे हो हम बहुत ऊपर है, ये स्तर खत्म हो गया। जजमानी व्यवस्था कि भाई ब्राह्मण हम तुम्हारा हाथ जोड़ के बैठेंगे, ये वाली व्यवस्था खत्म हो गई। ट्रेडिशनली ऑब्टेन्ड ऑक्यूपेशनल सिस्टम, वो हमने देख लिया पूरा, चेंज कहाँ हुई है कास्ट। हमको ये पता करना था कि कास्ट ने खुद को मजबूत कहाँ कहाँ किया है, स्ट्रेंथन कहाँ कहाँ किया है, तो वो इस जगहों पे किया है। ठीक है, जाति और वर्ण के बीच में ये छोटा सा अंतर दिया हुआ है, ये चार हैं, ये चार हजार हैं, ये पूरी इंडिया में नहीं फैली हैं, ये यूनिफॉर्म है वर्ण जो है, तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अब हम आ जाते हैं क्वेश्चंस पे। तो पहला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है, मैं थोड़ा सा आपको ब्रीफ कर दे रहा हूँ। Has caste lost its relevance in understanding the multicultural INDIAN SOCIETY? कहने का मतलब है आपको यहाँ पे मल्टीकल्चरल INDIAN SOCIETY से कुछ ये नहीं समझना है। मल्टीकल्चरल INDIAN SOCIETY का मतलब है कि हमारी जो बहुत सारी, अ, विविधता वाली सरकार है, क्या उस सरकार के संदर्भ, वो विविधता वाली संस्कृति है, समाज है, उस समाज के संदर्भ में क्या हमारा जो दे, जो CASTE SYSTEM है वो पहचान पाने में विफल रहा है, बस इतना ही है। क्या वो पहचान पाने में विफल रहा है, सिर्फ इतना ही बोला गया है। ठीक है, तो उतना ही हमको समझना है। अब आपको इसमें बताना है कि कास्ट की जो पुरानी वैल्यूज थी, हमने CASTE SYSTEM देखा पूरा, पुराना CASTE SYSTEM कैसा है, CASTE SYSTEM में जो जो था क्या वो आज के समय चेंज हो गया है, तो आपको बताना है हाँ ये विफल हो गया है। आपको ये स्टेटमेंट दिया गया है और आपको स्टेटमेंट दिया गया है और आपको एग्जाम्पल्स के साथ बताना है। तो आप बता सकते हैं कि हाँ देखो CASTE SYSTEM जो पहले इतना रिजिड CASTE SYSTEM था, अब ऑक्यूपेशन चेंज हो गया तो CASTE SYSTEM बदल गया। उदाहरण के लिए किसी भी एक, अ, अ, जैसे आप एक दे सकते हो उदाहरण के लिए हमारे रामनाथ कोविंद जी, रामनाथ कोविंद जी प्रेसिडेंट बने, एससी कास्ट से, एससी से प्रेसिडेंट बने, बहुत ब-, बढ़िया एग्जाम्पल है वो। इस तरीके के एग्जाम्पल देने हैं कि जो मल्टीकल्चरल INDIAN SOCIETY है उसको समझने में हमारा CASTE SYSTEM फेल हो गया है। इसके बाद एक और क्वेश्चन देखते हैं। The spirit of tolerance and love is not only an interesting feature of INDIAN SOCIETY from our very early times, but it is also playing an important role in the present. मतलब ये केवल पहले नहीं बल्कि आज भी उतना ही महत्वपूर्ण अंग है, ये आपको बताना है। मैं उम्मीद करता हूँ इनमें से मैंने दो क्वेश्चन आपको होमवर्क दिए हैं, एक क्वेश्चन नंबर सेवन और एक क्वेश्चन नंबर टू। ये दोनों ही क्वेश्चन आपको करने हैं। करने के बाद आपको ये मुझे सेंड करने हैं। मेरा नंबर जहाँ भी आप सेंड करोगे सारा डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। उसके बाद हम इस पर डिस्कशन करेंगे नेक्स्ट वीडियो जो भी आएगा, ठीक है। तो तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। वीडियो को लाइक किए बिना बिल्कुल ना जाएं। अगर आखिरी तक वीडियो देखा है और वीडियो का शुरुआत से भी देखा है तो लाइक ज़रूर करें, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए। जय।